आइए अब देखते हैं पांच बजे से पहले पांच बड़ी खबरें। गोरखपुर में सीएम योगी रथ पर सवार होकर मानसरोवर मंदिर के लिए निकल गए हैं। विजयादशमी के मौके पर गोरखनाथ मंदिर से विशाल शोभा यात्रा निकाली जाती है और गोरक्षपीठाधीश्वर योगी आदित्यनाथ दंडाधिकारी की भूमिका में रहते हैं। सीएम योगी के साथ साधु संतों की टोली है और जगह जगह लोग सीएम योगी के रथ पर पुष्पवर्षा कर रहे हैं। सीएम योगी यहां से मानसरोवर मंदिर जाएंगे और भगवान शंकर की पूजा करेंगे। फिर रामलीला के मंच पर भगवान श्री राम का राज्याभिषेक करने के साथ ही लोगों को संबोधित भी करेंगे। गुजरात में बड़ा हादसा हो गया। मेहसाना में निर्माण कार्य के दौरान मिट्टी धंस गई, जिसके मलबे में दबकर आठ मजदूरों की मौत हो गई। स्टील इनॉक्स स्टीललेस कंपनी की साइट की दीवार बनाने का काम चल रहा था, जिस दौरान अचानक ही हादसा हुआ। मौके पर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। जेसीबी के साथ प्रशासन की टीम राहत और बचाव कार्य में जुटी हुई है। कांग्रेस के सीनियर लीडर दिग्विजय सिंह के भतीजे पर केस दर्ज किया गया है। मध्य प्रदेश के गुना में पुलिस ने दिग्विजय के भतीजे आदित्य सिंह के खिलाफ सरकारी काम में बाधा डालने के खिलाफ केस दर्ज किया। आदित्य सिंह का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वो पुलिसकर्मियों से बहस करते हुए दिख रहे हैं। भतीजे पर एफआईआर दर्ज होने के बाद दिग्विजय सिंह का रिएक्शन भी सामने आया। दिग्विजय सिंह ने कहा कि पुलिस की ये एक तरफा कार्रवाई है। हरियाणा में नई सरकार के शपथ ग्रहण की तारीख आ गई है। नायब सिंह सैनी 17 अक्टूबर को दोबारा सीएम पद की शपथ लेंगे। सुबह 10 बजे शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी भी इस शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे। आज दिल्ली में नायब सिंह सैनी मनोहर लाल खट्टर के नए घर के गृह प्रवेश में पहुंचे, जहां उन्होंने एक बड़ी बात कही। नायब सैनी ने कहा कि वो पहले पच्चीस हजार नौजवानों को नौकरी का ज्वाइनिंग लेटर देंगे, फिर शपथ लेंगे। विजयदशमी के मौके पर राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ का पथ संचलन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मौके पर संघ प्रमुख मोहन भागवत ने शस्त्र पूजन किया और इस दौरान अपने संबोधन में संघ प्रमुख मोहन भागवत ने बड़ा बयान दिया, जिसमें उन्होंने हिंदुओं को एकजुट होने का मंत्र दिया। मोहन भागवत ने बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि हिंदू समाज को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि दुर्बल रहना अपराध है, इसीलिए हम जहां कहीं भी रहे वहां सशक्त और संगठित रहना होगा।